Audio Jungle. Audio Jungle.
नया गांव सगरा में कल एक महिला की मौत हो गई थी संजय गांधी अस्पताल में बीमारी की वजह से। उसकी चिता जलाने की तैयारी की जा रही थी। उसी दौरान घर के एक सदस्य ने पेड़ पर चढ़कर लकड़ी काटने का निश्चय किया। जैसे ही वह पेड़ पर चढ़ा, ऊपर से 11000 वोल्टेज की लाइन जा रही थी, कुल्हाड़ी उससे छुई, उसको करंट लगा, वह पेड़ से सीधे नीचे गिरा। संजय गांधी अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी भी मौत हो गई।
उनतीस साल के युवक की एक्सीडेंट के बाद इलाज के दौरान संजय गांधी अस्पताल में मौत हो गई, जिसे 108 की मदद से इलाज के लिए अज्ञात मानते हुए संजय गांधी अस्पताल लाया गया था। बाद में उसकी पहचान दिनेश सोंधिया, पिता बद्री प्रसाद, पुखरी टोला, आंबेडकर नगर, समान थाना के रूप में हुई। दिनेश को उसके घर में गोविंद के नाम से बुलाया जाता था। हमारी टीम ने संजय गांधी अस्पताल के पोस्टमार्टम रूम के पास मौजूद थी जब दिनेश का पोस्टमार्टम किया जा रहा था। उसी दौरान हमने उनके परिजन से बात की। उनका कहना था, पूरा परिवार कुमरी गांव गया हुआ था, तभी हमारे भाई का फोन आया, गोविंद उर्फ दिनेश का एक्सीडेंट हो गया है, तुम लोग सब कोई रीवा के संजय गांधी अस्पताल पहुंच जाओ। इसके अलावा उन्होंने कुछ नहीं बताया था। जब परिजन रीवा के संजय गांधी अस्पताल पहुंचे तब पता चला उसकी मौत हो गई है। दिनेश को रीवा के चिरहुला मंदिर गेट के सामने किसी अज्ञात फोर व्हीलर ने जोरदार ठोकर मार दी थी। ठोकर मारने के बाद फोर व्हीलर वाहन मौके से फरार हो गया था। फोर व्हीलर को ठोकर मारते किसी ने नहीं देखा किस गाड़ी ने कब उसको ठोकर मारी। वो वहीं पर दिनेश गिरा पड़ा था। उसके सर सहित शरीर के विभिन्न हिस्से में घातक चोटें थीं, गंभीर चोटें थीं। वह लहूलुहान हालत में वहां पर पड़ा था। तभी किसी ने 108 को फोन कर दिया। 108 चिरौला मंदिर गेट के पास पहुंची और दिनेश को इलाज के लिए रीवा के संजय गांधी अस्पताल लेकर आई। अज्ञात फोर व्हीलर, अज्ञात व्यक्ति संजय गांधी अस्पताल पहुंचता है। वहां उसको आकस्मिक चिकित्सा वार्ड में भर्ती किया जाता है, उसका उपचार डॉक्टर प्रारंभ कर देते हैं। इसी दौरान उसकी पहचान दिनेश के रूप में होती है। तत्काल ही दिनेश के परिजनों को इस बात की सूचना दी जाती है, दिनेश रीवा के संजय गांधी अस्पताल में भर्ती है, उसे 108 की मदद से लाया गया है, किसी अज्ञात वाहन ने उसको ठोकर मार दी है। परिजन संजय गांधी अस्पताल पहुंचते हैं, वो देखते हैं दिनेश गंभीर हालत में वहां पर भर्ती है। उसकी पहचान दिनेश सोंधिया, पिता बद्री प्रसाद, उम्र 29 साल, पोखरी टोला, आंबेडकर नगर, समान थाने के रूप में होती है। इलाज के दौरान दिनेश सोंधिया की मौत हो जाती है। अस्पताल की पुलिस चौकी में प्रकरण पंजीबद्ध करते हुए शव के पोस्टमार्टम की तैयारी की जा रही होती है। तभी हमारी टीम ने दिनेश के चाचा से बात की, जानने समझने की कोशिश की एक्सीडेंट कब, कहां और कैसे हुआ। उनका साफ तौर से कहना था, हम लोग कुम्हारी गांव गए थे, वहां मेरे भाई का फोन आया, दिनेश उर्फ गोविंद की एक्सीडेंट में गंभीर हालत है, तुम लोग सब कोई संजय गांधी अस्पताल आ जाओ। हम लोग यहाँ पहुँचे, हमें पता चला उसकी मौत हो गई है। सुनिए दिनेश सोंधिया उर्फ गोविंद की मौत को लेकर उसके चाचा क्या कुछ कह रहे हैं।
गया।
अरे करंट अब साहब वहाँ ऊपर ग्यारह हज़ार वोल्टेज रही है और उनके का नाम से ही वह बमूर के पेड़ रहा और उनठे काटत रहे थे लाट बाड़ी जलावे खातिर। तो वो पेड़ में चढ़े ऊपर से गिरे होगा ये लेके चले आने हमारे बच्चा है
आपके कौन थे? क्या नाम है आपका?
राज राखन।
Audio Jungle. Audio Jungle.